नमस्कार, मैं हूं आयुष कुमार और आप देख रहे हैं इलेवन स्पेशल। Jharkhand के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री मैया योजना सम्मान योजना के लिए अब पंद्रह अगस्त तक विशेष कैंप लगेगा। मुख्यमंत्री ने विशेष कैंप को पांच दिन तक बढ़ा दिया है। साथ ही तकनीकी समस्याओं को जल्द दूर करने के निर्देश दिए हैं। लेकिन बीजेपी नेता सीता सोरेन ने मुख्यमंत्री मैया योजना पर सवाल उठाए हैं। देखिए रिपोर्ट।
Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, हर बहना को हर साल बारह हजार रुपए। अब पंद्रह अगस्त तक लगेगा विशेष कैंप। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना को लेकर अब पंद्रह अगस्त को विशेष कैंप लगाया जाएगा। पहले दस अगस्त तक ही आवेदन जमा करने के लिए कैंप लगना था, लेकिन मुख्यमंत्री ने इसे पाँच दिन और बढ़ा दिया है। आवेदन जमा करने के लिए अब पंद्रह अगस्त तक विशेष कैंप। कैंप के खत्म होने के बाद भी जमा किए जा सकेंगे आवेदन। मुख्यमंत्री ने दिया तकनीकी समस्याओं को जल्द दूर करने का निर्देश। राज्य भर में प्रज्ञा केंद्रों की संख्या बढ़ाने के निर्देश। सी एम हेमंत सोरेन का बिचौलियों से दूर रहने की अपील। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस योजना को लेकर महिलाओं के उत्साह को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक कर ये निर्देश दिए हैं। साथ ही कहा है कि योजना निःशुल्क है, ऐसे में महिलाएं किसी बिचौलिए के चक्कर में ना पड़ें। क्या है मुख्यमंत्री सम्मान योजना, ये भी जान लीजिए। इक्कीस से पचास साल की महिलाओं के लिए योजना, हर महीने एक हजार रुपए देगी हेमंत सरकार। हर महीने की पंद्रह तारीख को खाते में जाएगी राशि। Aadhaar, voter I D, ration card और बैंक खाता होना जरूरी। आंगनबाड़ी केंद्र, प्रखंड कार्यालय पर निःशुल्क मिल रहे फॉर्म। उपायुक्त कार्यालय में भी निःशुल्क मिल रहा आवेदन पत्र। W W dot Jharkhand dot government dot in से भी डाउनलोड किया जा सकता है। हालांकि बीजेपी ने Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना पर सवाल उठाए हैं। सीता सोरेन ने कहा है कि वोट के लिए सरकार ये योजना लेकर आई है और सिर्फ एक हजार के लिए महिलाओं को लाइन में खड़ा कर दिया है।
प्रलोभन दे कर करके भाग दौड़ मचवाना ये कहाँ से सही है? अभी दो ही दिन हुआ कि तीन ही दिन हो रहा है आज में, क्या देख रहे हैं हम? ब्लॉक में जा रहे हैं, अब दौड़ाम भगा शुरू हो गया है, दौड़ाम भगा कर रहे हैं, ब्लॉक में जा रहे हैं, सर्वर डाउन है तो फॉर्म फिलअप कर रहे हैं। इसके लिए एक हजार रुपये के लिए महज महिलाओं को क्या भिखारी समझ करके रखी है सरकार? और ऊपर से आपने उनके लिए बिचौलिया भी दे दिया है, भाई बिचौलिया भी कुछ लूट ले। नहीं, बस ये दो और तीन महीना के बीच में वोटर्स को हम कह रहे हैं ना, प्रलोभन करने का एक योजना बना दिया इन लोगों ने।
मुख्यमंत्री सम्मान योजना हेमंत सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है, लेकिन अब इस पर भी सियासत गर्म है।
News11 Bharat के लिए धनबाद से बंटी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना में तकनीकी समस्याएं आने के कारण महिलाओं को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सर्वर स्लो है, कई जगहों पर फॉर्म के लिए पैसे मांगने की भी खबर सामने आ रही है, जिसे लेकर बीजेपी ने सरकार पर निशाना साधा है। वहीं मुख्यमंत्री ने लोगों से बिचौलियों से दूर रहने की अपील की है। साथ ही अधिकारियों को तकनीकी समस्याओं को दूर करने के निर्देश दिए हैं। देखिए रिपोर्ट।
Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना में तकनीकी परेशानी से लोग परेशान हैं। कहीं सर्वर डाउन है तो कहीं लिंक फेल। ऐसे में घंटों कतार में खड़े रहने के बावजूद महिलाएं फॉर्म जमा नहीं कर पाईं। धनबाद और निरसा में कई जगहों पर कैंप लगाया गया है, लेकिन सर्वर डाउन होने से महिलाएं परेशान नजर आईं।
बहुत सारा हो गया है, ले नहीं रहा है, बोला कल लेंगे, वापस आ रहे जा रहे, दो दिन से आ रहे हैं,
कल से आ रहा है।
हाँ, पचास साल तक के लिए। तो हम लोग भर उर के फार्म आए हैं जमा देने, लेकिन यहाँ नेट है ही नहीं, तो हम लोग क्या करें?
कितना दूर से आए?
हम लोग बहुत दूर से आए हैं, तिवारी नगर से आए हैं।
मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लिए तीन अगस्त से फॉर्म भरने का काम शुरू हुआ। तीन अगस्त से ही इसे लेकर कई शिकायतें आने लगी हैं। कहीं पर सर्वर काम नहीं कर रहा तो कहीं पर फॉर्म के लिए पैसे वसूले जा रहे हैं। गोड्डा के बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने एक्स पर एक पोस्ट किया है, जिसके साथ में साहिबगंज के बाल विकास परियोजना कार्यालय द्वारा जारी एक आदेश की कॉपी को भी अटैच किया है। इस कॉपी में मैया सम्मान योजना के लिए सेविका द्वारा राशि मांगने की बात कही गई है। निशिकांत ने इसी पत्र के आधार पर राज्य सरकार पर निशाना साधा है और कहा है कि अभी मैया मिली नहीं, भैया माल लेने पहुंच गया। वहीं नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने भी मैया योजना के लिए पैसे मांगने और महिलाओं को हो रही परेशानी को लेकर राज्य सरकार पर निशाना साधा।
इस सरकार ने यह फॉर्म दे करके लोगों को बरगलाने का काम किया। धान के खेत में लोग नहीं मिल रहे हैं। बड़े आशा और उम्मीद के साथ डेली सुबह से कतारबद्ध होकर के ये सरकार, ये ठगबंधन की सरकार जाते जाते कम से कम कुछ उनको दे करके जाएगी, इसलिए कतार में लगे हुए हैं, लेकिन डेली निराशा उनके हाथ में लग रही है। मैं जनता से बस यही कहना चाहता हूं, आपका विवेक है, आपकी बुद्धि है, इस सरकार के पांच साल के कार्यकलाप का आप विवेचना करिए और अपने विवेक का इस्तेमाल करिए। जो सरकार ने पांच साल तक आपको कुछ नहीं दिया, वो सरकार अपने आखिरी चंद दिनों में आखिरी चंद दिनों में आपको क्या ही भला करेगी। सतर्क रहिए, सावधान रहिए और ऐसे ठगबाजों से इस Jharkhand को और अपने परिवार को बचाइए।
फॉर्म भरने में आ रही तकनीकी समस्या और पैसे मांगने की खबर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की भी संज्ञान में है। यही वजह है कि मुख्यमंत्री ने बिचौलियों से दूर रहने की अपील की है। यही नहीं, तकनीकी समस्या को जल्द दूर करने के आदेश दिए हैं। वहीं मुख्यमंत्री ने फॉर्म जमा करने के लिए आयोजित विशेष कैंप को पाँच दिनों के लिए बढ़ा दिया है। सी एम ने कहा है कि पंद्रह अगस्त तक विशेष कैंप लगाए जाएंगे। यही नहीं, विशेष कैंप खत्म होने के बाद भी आवेदन जमा किए जा सकेंगे। Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत इक्कीस से पचास साल की महिलाओं को हर साल बारह हजार रुपए दिए जाएंगे। ये राशि हर महीने के पंद्रह तारीख को लाभुकों के बैंक खाते में आएगी। इसी को लेकर आवेदन लिए जा रहे हैं, लेकिन तकनीकी परेशानी के साथ पैसे मांगने की भी खबर आ रही है। Bureau report, news eleven Bharat.
तो Jharkhand राज्य की महिलाओं को सशक्त करने की दिशा में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की शुरुआत की। अब इसका आवेदन लेना भी शुरू कर दिया गया है। तीन अगस्त से आवेदन की शुरुआत हो गई है, लेकिन दिक्कतें आ रही है। दिक्कत सर्वर में आ रहा है, सर्वर स्लो है। अब सवाल यह है कि जब पता था कि अड़तालीस लाख महिलाओं को इसका लाभ मिलना है तो सर्वर पर काम पहले से क्यों नहीं किया गया। दूसरी तरफ सियासत भी पूरी तरह से तेज है। बीजेपी ने मैया योजना को लेकर सवाल उठाया है और साफ तौर पर मौजूदा राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा गया है कि सिर्फ लोगों को परेशान करने के लिए, महिलाओं को परेशान करने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। तमाम पहलुओं पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारा पैनल जुड़ा हुआ है। हम सबसे पहले अपने पैनल से परिचय करा दें आपका। बीजेपी से हमारे साथ प्रतुल शाहदेव जी है। प्रतुल जी, आपका बहुत स्वागत है News11 Bharat में। कमल ठाकुर जी हमारे साथ कांग्रेस से हैं। कमल जी, आपका बहुत स्वागत है News11 Bharat में। और डॉक्टर हेमलाल मेहता हमारे साथ जे एम एम से हैं। डॉक्टर हेमलाल जी, आपका बहुत स्वागत है News11 Bharat में। सबसे पहले जे एम एम से सवाल, डॉक्टर हेमलाल जी, देखिए सबको पता था जब जब इस योजना की शुरुआत की गई थी कि अड़तालीस लाख महिलाओं को योजना का लाभ मिला और बहुत अच्छी बात है, महिलाओं को सशक्त करने की दिशा में यह बहुत अच्छी योजना की शुरुआत कर दी गई है, लेकिन कहीं हड़बड़ाहट नहीं दिखी है, क्योंकि अड़तालीस लाख महिलाओं को अगर योजना का लाभ देना था तो सर्वर को, टेक्नोलॉजी को उस हिसाब से तैयार करना था। जैसे ही आवेदन आने शुरू हुए सर्वर क्रैश डाउन कर गया। क्यों तैयारी क्यों नहीं और हड़बड़ी इतनी ज्यादा क्यों?
देखिए आयुष जी, ऐसा हड़बड़ी जो लोग कह रहे हैं उस हिसाब से हड़बड़ी नहीं है। हड़बड़ी ये है कि इतनी सारी योजनाएं जो रघुवर दास के समय में बंद कर दिए गए थे, जैसे पेंशन, पुरानी पेंशन योजना, या शिक्षा के क्षेत्र में आठ हजार से ऊपर स्कूल बंद कर दिए गए थे, इन सारी चीजों को भरपाई करते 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 हेमंत सोरेन की सरकार ने बेहतर अभी अभी किया है। आप देखे होंगे कि कितना जूझना पड़ा है हेमंत सोरेन को या गठबंधन की सरकार को। शुरू से दो साल कोरोना में, दो साल सरकार बचाने में और तरह तरह के केस और मुकदमे, ये सारे चीज़ों को अभी जो है सो अब आदरणीय हेमंत सोरेन जी पाँच महीने बाद आए हैं, बेदाग होकर के निकले हैं। हाईकोर्ट की टिप्पणी भी आपने सुना होगा।
जी।
तो देखिए अभी निकले हैं और तुरंत इसका आकलन किए कि हम हर तरह का सुविधा दे रहे हैं जनता को। राशन कार्ड वाले राशन धारियों को हम जो अनाज मिल रहा है केंद्र सरकार और राज्य सरकार के तरफ से, उसके अलावे हम जो है एक किलो दाल, एक किलो नमक जो नहीं मिल रहा था, आकलन किया गया, सर्वे किया गया कि और क्या होना चाहिए, तो ये दो चीज ऐड किया गया। अब देखिए कि आकलन किया गया कि हम जो है सो किस तरह से महिलाओं को सशक्त करेंगे।
जी
आप देखे होंगे कि Jharkhand सरकार, हेमंत सोरेन की सरकार ने निःशुल्क शिक्षा दे रही है, निःशुल्क शिक्षा एकदम।
हम्म जी जी
जो बच्चा S T S C O B C के जो बच्चे हैं, जो दो हजार रुपया एडमिशन फी देते हैं, उसको स्कॉलरशिप के माध्यम से आपको आठ हजार रुपया वापस कर रही है एक साल के लिए।
हम्म
तो ये जो है सो उपाय कर रही है कि कैसे हमारी बेटियां सशक्त होगी होंगी, कैसे कैसे पिछड़े लोग।
जी बिल्कुल, हमने तो कहा ना कि ये महिलाओं को सशक्त करने की दिशा में एक अच्छी पहल है, लेकिन सवाल ये नहीं था, सवाल ये था कि हड़बड़ाहट क्यों?
अच्छी पहल है, कर रहे हैं, कर हम आ रहे हैं आ रहे हैं वहीं पर आ रहे हैं।
जी
तो अब जो है सो देखा गया कि भाई हम दाल दे रहे हैं, चावल दे रहे हैं, नमक दे रहे हैं, इसके अलावे भी तो और बहुत सारी चीजें हैं।
हम्म हम्म
विद्यार्थियों के लिए, छात्र छात्र छात्राओं के लिए, अब स्कूल जा रही हैं, कॉलेज जा रही हैं, कॉलेज जा रही हैं तो उनके लिए पेट्रोल चाहिए, बस का भाड़ा चाहिए, ऑटो का भाड़ा चाहिए, ये कहाँ से आएंगे? गरीब माँ माँ बाप कहाँ से पूरा कर पाएंगे?
हम्म जी
या यदि हम जो राशन दे रहे हैं, जो महिलाओं को पचास साल तक के महिलाओं को जो राशन मिल रहा है जिस परिवार में, उसके घर में और भी चीजें तो जरूरत है।
तो ये सहायक होगा। इस तरह से जब हम करेंगे, ये आकलन किया गया, सर्वे किया गया, उसके बाद हम लोगों ने शुरू किया कि हम इस तरह से सहायता कर सकते हैं तो बेहतर होगा।
जी हम्म
अब जो है बहुत कम समय में सर्वर को तैयार, सॉफ्टवेयर को तैयार किया गया है।
हम्म
अब जैसे जैसे त्रुटियां आ रही है, अब देखेंगे कि तीन तारीख को जैसे ही शुरू हुआ, साढ़े तीन लाख लोग अचानक जो है सो दौड़ पड़े, भाई सबको लॉगिन करना है, सभी।
हम्म ये तो अचानक वाली बात नहीं है ना हेमलाल जी, ये तो पता था सबको कि अगर जैसे ही आवेदन लेना शुरुआत होगी और सर्वर पर बोझ पड़ने वाला, तो तैयारी पहले से नहीं की गई ना।
नहीं नहीं, एक साथ एक साथ सुनिए ना, एक साथ एक साथ यदि तीन लाख चार लाख लोग उसमें जाएंगे, सर्वर में जाएंगे, लॉगिन करेंगे, तो स्वाभाविक है कि जाम होगा ही।
जी हम्म चलिए बिल्कुल,
लेकिन धीरे धीरे आप देखेंगे कि उसी उसी समस्या को समाधान करने के लिए पांच दिन बढ़ा पांच दिन बढ़ा दिया गया है, सब ठीक हो जाएंगे।
चलिए उम्मीद है कि समस्या का समाधान जल्द हो जाएगा, लेकिन तकनीक वाले सवाल पर हालांकि स्पष्ट जवाब नहीं मिल पाया। हम बीजेपी का रुख कर लेते हैं। प्रतुल शाहदेव जी, एक बहुत अच्छी योजना की शुरुआत की गई है महिलाओं को सशक्त करने की दिशा में। अगर हर महीने इक्कीस से पचास वर्ष की महिलाओं को एक हजार रुपए मिल रहा है तो बहुत सारे काम उनके हो जाएंगे। बीजेपी को क्यों लग रहा है कि इस योजना से किसी का कुछ नहीं होगा?
देखिए आयुष, ये सरकार सिर्फ हवा हवाई घोषणाएं करती है, ये कोई पहली घोषणा नहीं है जो देखने में बहुत अच्छा लगता है। पच्चीस रुपए पेट्रोल में प्रति लीटर की सब्सिडी की घोषणा थी गरीबों के लिए।
हम्म
इस योजना की चर्चा पूरे राष्ट्रीय स्तर पे हुई, राष्ट्रीय डिबेट हुआ कि साहब मुख्यमंत्री जी कितने दूर का सोच रखते।
जी
पच्चीस रुपए जब पेट्रोल का दाम बढ़ रहा है या पेट्रोल का दाम अंतर्राष्ट्रीय मानकों के हिसाब से तय हो रहा है, तो उस समय ये पच्चीस रुपए प्रति लीटर पेट्रोल में गरीबों को सब्सिडी दे रहे हैं। क्या हुआ उस योजना का साहब? उस योजना को इन्होंने इतना टेक्निकल बना दिया, लाइसेंस कार्ड से अपने ड्राइविंग लाइसेंस से लिंक करने का, उसके बाद जो पेट्रोल का कैश मेमो है उसको अपलोड करने का, कि इसका लाभ कोई नहीं उठा पा रहा। और अब तो इस मद में पैसा आना भी बंद हो गया। सरकार को श्वेत पत्र जारी करना चाहिए कि जो हवा हवाई घोषणाएं करती हैं उसकी रियलिटी क्या होती है। देखिए, शादरी भाषा भाषा में मैया माँ को भी कहा जाता है और मैया बेटियों को भी कहा जाता है।
जी जी
तो ये मैया सम्मान योजना जो थी, वस्तुतः वो अगर रियलिटी में देखें तो मैया को परेशान करने वाली योजना बन गई। पहले दिन जो तकनीकी खामियां आई तो इन्होंने कहा साहब फिर ठीक हो जाएगा, दूसरे दिन दूसरे दिन फिर से वही तो समस्या आ रही है, कहा तीसरे दिन ठीक हो जाएगा, तीसरे दिन भी वही समस्या आ रही है। आप एक चीज बताएं, जो सुदूर गांव से आते हैं, अभी आपने ही अपने डिबेट में दिखाया, अपने ही अपने रिपोर्ट में दिखाया कि जो दूर से आ रही महिला वो कह रही है वो परेशान हो गई, वो बहुत दूर से आती हैं और दूर से बार बार कोई एक ही योजना का लाभ लेने के लिए आए तो सरकार एक हजार रुपया देगी क्या? इनके पॉकेट से पांच सौ रुपया निकलवा लेगी। और पॉकेट से पैसा निकलवाने का सिलसिला तो अंतहीन जारी है।
हम्म
आयुष, आप देखें, जब माननीय मुख्यमंत्री जी खुद कहते हैं कि बिचौलियों से सावधान होना चाहिए, इसका मतलब इस योजना में बिचौलियों का भरमार हो गया है।
जी हम्म
और देखिए, योजना तीन चार स्टेज पर कार्यान्वयन होता है। पहले तो फॉर्म भरा जाता है, फिर फॉर्म भरने में भी बहुत सारे धांधली की खबरें आ रही हैं। मैं आपको कुछ रिपोर्टें दिखाऊंगा कि क्या फॉर्म भरने में परेशानी आ रही है और कैसे।
जी बिल्कुल, वो रिपोर्ट हमारे पास भी आई है, कईयों ने कंप्लेन किया है।
नहीं, मैं मैं वो आपको स्क्रीन पर नहीं दिखाऊंगा, मैं खाली थोड़ा सा संक्षेप में पढ़कर सुना दूंगा।
जी
और दूसरा कि फॉर्म भरने के बाद उसका रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, रजिस्ट्रेशन के बाद सत्यापन होता है, यानी सब स्टेजेस में पैसे का इसमें इन्होंने अपना रखा है बिचौलियों के लिए। और फाइनली जब पैसा रिलीज होता है तो उस समय भी बिचौलिए प्ले में आएंगे।
जी आएंगे हेमलाल,
सब एक हजार रुपया देने के लिए, और इनकी देखिए आपने उनको सात मिनट दिया और आप मुझे तीसरे मिनट में ही हाथ ना उठाएं।
बिल्कुल बिल्कुल, आप आप अपनी बातें रखें प्रतुल जी।
देखिए क्या है ना कि जिस तरीके से इन्होंने अपने निश्चय पत्र में घोषणा की थी जे एम एम ने कि चूल्हा खर्चा दो हजार रुपये देंगे, तो ये खर्चा जो दे रहे एक हजार रुपया वो तो आधा कर दिया सीधे। दूसरा, ये जो कहते हैं अनाज हम मुफ्त उपलब्ध करा रहे, साहब केंद्र सरकार की कोरोना के बाद लगातार योजना चल रही है जिसमें अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज दिया जा रहा है, उसमें राज्य सरकार का कहाँ अंशदान है ये बताने की कृपा करें। राज्य सरकार की अपनी मैकेनिज्म होगी तो वो दूसरी बात है, लेकिन अस्सी करोड़ लोगों को तो सीधे केंद्र सरकार पूरे देश में फायदा पहुंचा रही है।
जी
और जहां तक इन लोगों ने जो बड़ी बड़ी बातें कही थी, अभी मैं पहले आपको वो रिपोर्टें पढ़कर सुना देता हूं। सर्वर डाउन रहने से लौट रही महिलाएं, पेपर की हेडिंग से मैं दिखा नहीं रहा। मैया सम्मान योजना के फॉर्म के एवज में सेविका ने मांगे पैसे, दूसरे दिन भी लिंक फेल रहने से परेशान रही मैया। डुमरी की चैन पर पंचायत में पचास रुपए में बिके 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 फॉर्म।
जी, ये खबरें न्यूज़ इलेवन भारत ने भी अपने दर्शकों तक पहुंचाई। और जी
पर मुख्यमंत्री सम्मान योजना के दूसरे दिन ये मधुपुर का सर्वर डाउन, मायू, मायूस महिलाएं लौटी, दुकानों में पंद्रह से बीस रुपए तक भरे बिके फॉर्म भरने के लिए बिचौलिए ले रहे हैं पचास से सौ रुपए। और जो एक आपने सबसे जो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट दिखाई थी, ये मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूं, क्योंकि आपने भी इसको रिपोर्ट में दिखाया था।
जी
ये बाल विकास परियोजना कार्यालय साहेबगंज सदर का एक लेटर है जिसमें स्पष्ट रूप से जो वहां के सी डी पी ओ हैं उन्होंने तीन आठ दो हजार चौबीस को एक आदेश निकाला है कि ऐसी सूचना प्राप्त हो रही है कि Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के फॉर्म वितरण में सेविका के द्वारा बड़े पैमाने पर राशि की मांग की जा रही है, जो कि बहुत ही निंदनीय एवं खेद का विषय है।
जी
जो भी सेविका इस तरह का कृत्य करती हुई पाई जाएंगी उन्हें चयन मुक्त किया जाएगा। यानी जमकर, अब तो सरकारी आदेशों में भी इस बात की चर्चा है कि जमकर धांधली हो रही है। मैया सम्मान आप योजना पहुंचाए ना, और ये क्या कहना कि आप तैयारी नहीं किए थे। आपने बिल्कुल एक बात सही उठाया कि आप बिना किसी प्रिपरेशन के किसी योजना को लॉन्च करेंगे तो उसका अंजाम यही होगा साहब। आपको एक, एक, ये आपको फोर्स ही करना चाहिए था। दूरदर्शी जो सरकारें होती हैं वो फोर्स ही करती हैं कि हमारे सर्वर पे क्या लोड पड़ेगा, किस तरीके से होगा, और उसी हिसाब से सारी चीजों को दुरुस्त किया जाता है। आपने घोषणा कर दिया हड़बड़ी में, और हड़बड़ी भी क्यों आपको है?
आएंगे हेमलाल जी।
क्योंकि आपके पास सरकार है, आपकी सरकार के पास चुनाव का वक्त आ गया, आपने कुछ किया नहीं अभी तक।
चलिए बीजे
आपने अच्छा कोरोना, अभी अभी मैंने कहा ना कि थोड़ा सा समय तो मुझे भी दे, तीन चार मिनट के बाद ही वाइंड अप ना करें।
जी जी जी
इन्होंने दो तीन चीजें दो तीन चीजें इन्होंने कही थी कि कोरोना काल में दो साल में कोई काम नहीं हुआ।
नहीं नहीं वाइंड अप नहीं कर रहे, बातें रखें।
मैं नहीं मानता हूं, इस सरकार ने बहुत काम किया।
मुख्यमंत्री जी को माइनिंग लीज खुद से इसी कार्यकाल में लिया था इन्होंने, कोरोना जिस समय आया हुआ था। मुख्यमंत्री ने अपनी साली को, अपनी पत्नी को लैंड का लीज इसी कार्यकाल में दिया था, इसी कालखंड में दिया था जब कोरोना था। मुख्यमंत्री ने अपने भाई को माइनिंग लीज इसी कालखंड में दिया था। अपने विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा की पत्नी को जो लैंड लीज था माइनिंग का, वो भी इसी कालखंड में दिया था। मुख्यमंत्री जी के लिए पहले कोरोना के वेव में कोरोना आई, मर्सिडीज आई, दूसरे वेव में बी एम डब्ल्यू आई, तीसरी में रेंज रोवर आई। मंत्रियों के लिए बंगले आवंटित हुए, पैसा आवंटित हुआ, उसका निर्माण शुरू हो गया। तो कोरोना काल में कैसे काम नहीं हुआ? आम लोगों के लिए काम नहीं हुआ, ये कहिए आयुष। मंत्रियों ने तो अपने शौक का पूरा ख्याल रखा, मुख्यमंत्री ने भी अपने शौक का बड़ा ख्याल रखा।
बिल्कुल,
और इनका कहना कि हाईकोर्ट ने इनको दोषमुक्त कर दिया। साहब, ये हाईकोर्ट के जो ऑर्डर है उसको गलत तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं।
दोष मुक्त नहीं किया है।
बिल्कुल दोषमुक्त नहीं किया है और बेदाग साबित होकर निकले।
जी
बेदाग कैसे होंगे साहब? ट्रायल ही नहीं शुरू हुआ अभी तो सिर्फ इनको बेल मिला। और हाईकोर्ट की जो टिप्पणियां होती हैं बेल देते समय आयुष, ये तो सुप्रीम कोर्ट और जो पंजाब हरियाणा का हाईकोर्ट का कई जजमेंट है जिसमें स्पष्ट है कि बेल के दौरान की गई टिप्पणियों को मेरिट का हिस्सा नहीं माना जाता। और सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने ऑर्डर में कहा कि हमने इनको बेल दिया, लेकिन बेल में जो टिप्पणियां की हैं उसको ट्रायल कोर्ट यानी पी एम एल ए कोर्ट इसको जिक्र नहीं करेगी, इसको इससे इन्फ्लुएंस नहीं होगी।
जी
तो अभी लंबा सफर तय करना बाकी है, लेकिन मैया सम्मान योजना में मैयाओं को इन्होंने परेशान करके रख दिया है, बिना तैयारी बिना हड़बड़ी के चुनाव को देखकर इन्होंने लॉन्च कर दिया।
जी बिल्कुल बिल्कुल। एक बात का जो आपने जिक्र किया प्रतुल जी कि मैया मतलब बेटियां और मैया मतलब मां, इन दोनों को इंक्लूड किया गया है। मैया, मैंने मैया कहा, मैया नहीं कहा, मैया मतलब बेटी और मैया मतलब मां, इन दो बातों को जब एक साथ इंक्लूड करके सरकार ने योजना को लाया है, लेकिन अब कई तरह के अड़चने आ रही हैं, कई महिलाओं को परेशानी हो रही है, कई सुदूरवर्ती इलाके से आती है, आने जाने में उनका सौ दो सौ कईयों का पांच पांच सौ रुपए तक खर्च हो जा रहा है। हम कमल ठाकुर जी के पास जाना चाहेंगे। कमल ठाकुर जी, दो साल बाद तो Jharkhand पर कुदरत मेहरबान हुआ है, अच्छी बारिश हुई है, धान रोपने का वक्त है, किसानों के लिए बेहद महत्वपूर्ण समय है। ऐसे में अगर महिलाएं दफ्तरों का चक्कर काटते रहेंगे और अगर एक दिन में काम हो जाता तो मैं खुद बोलता कि ये बहुत अच्छी बात है, महिलाएं सेंटर पर एक दिन में गई और काम हो गया, लेकिन बेरंग वापस लौटना पड़ रहा है। क्यों हड़बड़ाहट? जो सवाल मैंने हेमलाल जी से किया था वही मैं आपसे कर रहा हूं। और जो नुकसान हो रहा है, जो पैसे लग रहे हैं, इसकी भरपाई कौन करेगा?
देखिए आयुष जी, ये हड़बड़ाहट में किया हुआ फैसला नहीं है।
हम्म
सर्वर का जहां तक बात है उस पर सवाल हो सकता है, लेकिन ये महिलाओं को सशक्त करने का प्रक्रिया है।
जी जी
जो हेमंत के सोरेन जी ने जो महिलाओं को ये सम्मान दिया है, अब इस पर विपक्ष के लोग सवाल उठा रहे हैं तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि विकास ये लोग और सम्मान कहते किसको हैं।
हम्म
हम लोग उस तरह की सरकार नहीं चलाएंगे कि हड़बड़ाहट में कृषि बिल ला देंगे और फिर वापस लेना पड़ेगा। इस तरह का हम लोग सम्मान लोगों को नहीं देंगे।
हम्म
रही बात सर्वर की, तो ये टेम्प्रोरी प्रॉब्लम है।
जी।
हमें लगता है कि पांच आज मुख्यमंत्री जी ने जो जनसंपर्क सूचना अधि को
जी जनसंपर्क विभाग से बात की है।
विभाग को जो बताया है, उसके अनुसार आप समझ लीजिए कि पांच दिन और बढ़ा दिया गया, पंद्रह अगस्त तक आप शिविर में अपना कर सकते हैं।
जी
कोई भी नया काम जब करेंगे, अच्छा काम करेंगे, तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ परेशानियां आती हैं, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि उसको नकार दिया जाए, उसको एकदम बदल दिया जाए कि नहीं इसे किसी को फायदा नहीं है।
जी
आप देखिए, इक्कीस साल से पचास साल की महिलाओं को सम्मान, पचास से उनसठ बरस की महिलाओं को सम्मान, अनुसूचित प्लस जो भी महिला है और पुरुषों को साठ बरस से तो जो पेंशन हो रहा है ठीक है, केंद्र का अपना चल रहा है।
जी जी
उसके बाद जो विधवा, जो देश में विधवा का पैंतालीस बरस एज किया गया था, उसको विधवा का तो एज होता नहीं है, कभी भी कोई विधवा हो सकता है।
जी
जब सरकारी इतनी बढ़िया काम कर रही है, अब उसको सर्वर में फंसा के कि सर्वर के चलते महिलाएं परेशान हो रही है, अरे ये सब टेम्प्रोरी प्रॉब्लम है, एक आध दिन में सारा चीज व्यवस्थित हो जाएगा, उसके बाद इसी चैनल में फिर इसके इसका बखान हम लोग बैठ के करेंगे।
जी जी बिल्कुल।
उस समय भी विरोधी दल के जो लोग हैं इसका विरोध ही करेंगे, क्योंकि आपने प्रतुल जी के ही भाषा में साढ़े बारह साल के कार्यकाल में आपने जनता के विषय पर कोई ऐसा काम नहीं किया है जिसको आप गिना सके यहाँ। लेकिन हेमंत के सरकार में गिनाने के लिए बहुत सारी योजनाएं हैं। अब वो आवास योजना हम गिना सकते हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र में महिलाओं और पुरुष के लिए फ्री गाड़ी योजना है। आप समझिए, सच्चाई हेमलाल ने कहा कि ये जो हजार रुपया है अपने बच्चों के भविष्य सुधारने में इन सुदूर महिलाओं को बहुत काम आएगा।
जी बिल्कुल।
आप इसका विरोध करना छोड़िए, कम से कम अच्छे काम का बखान तो कीजिए।
हम्म। तो हमने तो कहा कि अड़तालीस लाख महिलाओं को अगर सीधा लाभ मिलता है तो इससे अच्छी तो कोई बात होने वाली नहीं है।
भाई देखिए, इसमें ये तो बजट में प्रावधान हो गया है। नहीं नहीं, हम कहते हैं कि बजट में प्रावधान भी हो गया है।
जी हम्म जी
आज मेरी सरकार है, कल किसी और की आएगी, लेकिन सम्मान तो दिया जो।
हम्म देखिए, राजनीति की बात नहीं है, यहां महिलाओं की परेशानी की बात हो रही है।
तो यहां तो यही बात है, परेशानी जो है टेम्पोररी है, आज है, उस पर काम हो रहा है।
जी हम्म ठीक है, अगर गारंटी ले रहे मौजूदा सरकार की ये टेम्पररी है और इसमें बहुत जल्द सुधार आएगा और उम्मीद है, हमें भी उम्मीद है और जनता को भी उम्मीद।
सर आप आयुष जी एक बात बता दीजिए, नहीं नहीं आप छोट एक चीज छोटा, नहीं नहीं एक छोटा सी चीज समझिए।
आएंगे प्रतुल जी, जनता को भी उम्मीद है। जी बिल्कुल बोले।
आज इतना हम लोग डिजिटल में चले गए हैं, बैंक में जाते हैं और अचानक पता चलता है कि सर्वर डाउन हो गया, तब तो सवाल उठ,
हम्म अब वो शिकायतें ना के बराबर मिलती है कमल जी।
नहीं नहीं सवाल तो है, सवाल तो है।
जी
आज आप इतने दिनों से डिजिटल बैंक को बना चुके हैं, फिर भी सवाल है, ये तो कल का योजना है, तो थोड़ी सी परेशानी आएगी, लेकिन आप इस बात को मान लीजिए कि राज्य नहीं, इस देश भर में इससे बेहतर योजना, इससे बेहतर योजना हम लोगों भी हम लोग ने भी राजनीति बहुत दिन से किया है, इससे बेहतर योजना हमने तो नहीं देखा है।
हम्म जी चलिए, बिल्कुल आपने कहा है कि आएंगे प्रतुल जी। बिल्कुल, हम तो खुद कह रहे हैं कि अगर अड़तालीस लाख महिलाओं तक योजनाओं का लाभ मिलता है, हजार रुपए हर महीने उनके खाते में पहुंचते हैं, तो जाहिर सी बात है कि ना सिर्फ रोटी कपड़ा मकान और भी कई चीजों में उन्हें लाभ मिलेगा और अपने बच्चों की अच्छी परवरिश कर पाएंगी।
और मुझे तो लगता है मुझे लगता है आयुष जी कि आज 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 खुले मन से नहीं नहीं
और अगर पूरी तरह से पारदर्शी तरीके से योजना का लाभ महिलाओं तक पहुंचता है तो इससे अच्छी कोई बात होने वाली नहीं है।
सारा सारी सारी योजनाएं पारदर्शी तरीके से होंगी। और मुझे तो लगता है कि इस विषय पर हमारे बड़े भाई प्रतुल जी को भी।
हम हर एक पहलू पर चर्चा कर रहे हैं, शिकायतों पर चर्चा कर रहे हैं। फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर सभी का स्वागत है। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, इस योजना के तहत महिलाओं तक लाभ पहुंचाना है। आवेदन लेने शुरू भी कर दिए गए, लेकिन तकनीकी खराबी इतनी बुरी कि बेरंग महिलाओं को वापस लौटना पड़ रहा। हमारा पैनल हमारे साथ जुड़ा हुआ है, हर एक परेशानी पर, हर एक सियासी पहलू पर भी चर्चा कर रहे हैं। हम हम सबसे पहले रुख करेंगे डॉक्टर हेमलाल मेहता जी का। देखिए, अब बात आती है बिचौलियों की। हेमलाल जी देखिए, ना सिर्फ मैया योजना में बिचौलियों की बात आ रही है, अबुआ आवास योजना में भी बिचौलियों की बात सामने आई थी और भी तमाम योजनाएं जिससे जनता तक सीधा लाभ पहुंचना था पहुंच नहीं पाया। तब भी सरकार ने यह कहा था कि हम बिचौलियों को देख रहे हैं, उन्हें पूरी तरह से हटाने की कोशिश की जा रही है। अब जब सरकार, इस सरकार के इस कार्यकाल के अंतिम तीन से चार महीने बचे हुए, अब भी योजना की शुरुआत होती है तो भी बिचौलियों की एंट्री हो रही है। क्यों यह लगाम नहीं लग पा रहा है बिचौलियों पर?
देखिए आयुष जी, ये जो सरगना है ना, ये सरगना सिर्फ आज की बात नहीं है।
जी।
मैं कहूंगा कि कोई भी सरकार हो, सभी सरकार, आप देख आपने देखा होगा आ, ये आपका आयुष्मान भारत, आयुष्मान भारत में भी बिचौलिए इतने इतना लूटे इतना लूटे बहुत सारे लोगों को, मत पूछिए।
हम्म जी। हम्म
हर जगह, मैं ये नहीं कहूंगा कि कोई कुछ अच्छा काम होता है तो मैं हर को तारीफ करता हूं, ऐसा नहीं कि नहीं करता हूं।
जी
तारीफ होनी चाहिए और अच्छे काम में तारीफ होनी चाहिए।
जी बिल्कुल।
गलत है आप गलत बोलिए, लेकिन अच्छे काम में तारीफ होनी चाहिए। बिचौलिए हर जगह पैदा हो जाते हैं। जहां भी आप देखेंगे कि कॉलेज में एडमिशन होता है तो कॉलेज में एडमिशन कराने बच्चे जाते हैं, नहीं हो रहा है सिलेक्शन, एक दो नंबर के चलते नहीं हो रहा है, तो बहुत जगह सुन लीजिए, अरे आप
हम्म नहीं नहीं नहीं, ये ये बात अब पुरानी हो गई। अब सी यू ई टी के तहत जब एग्जाम होता है तो सीधा एडमिशन हो रहा है।
बिल्कुल।
सुनिए ना, अभी भी अभी भी होता है, अभी भी होता है।
अब कहां से होगा?
अरे मैं कॉलेज में हूं, ये सब बात हमसे छिपा हुआ नहीं है।
नहीं नहीं, मतलब आपके नाक के नीचे हो रहा है, आप चुप हैं।
आप फिर वही बात, आप टोकिए मत,
आप कह रहे हैं ना कि आप कॉलेज में हैं,
प्रतुल जी, प्रतुल जी
टोकिए मत, टोकिए
नहीं टोक नहीं रहे,
आ रहे हैं, हम मैं
मत, आप टोकिए मत।
आप कह रहे हैं कि मैं कॉलेज
आपका आदत,
जवाब दे रहा हूं।
में वो हो रहा।
आप, आपका आदत खराब है, आपका आदत खराब है।
प्रतुल जी आ रहे हैं, आ रहे हैं, इनके बात पर हम कर रहे हैं। देखिए, मैं आपको
नहीं,
मैं नहीं टोका
मैं
आप ऐसे शब्दों
हूं,
आपको बता दे रहा हूं।
का प्रयोग नहीं करें हेमलाल जी,
मैं नहीं टोका हूं,
नहीं नहीं, देखिए, आप
ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं करें, आप
मैं नहीं टोका हूं,
नॉर्मलाइज चीजों को मत कीजिए कि ऐसे आदत
ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं करें।
मैं नहीं टोका हूं, आप
आप
अच्छी और आदत खराब, आप
डिस्टर्ब
का इस्तेमाल ना करें।
कौन होते हैं मुझे डिस्टर्ब नहीं?
आप डिस्टर्ब करते हैं, आप डिस्टर्ब करते हैं, मत करिए।
आप कह रहे हैं कि आप कॉलेज में और वहां पे पैसा लेकर एडमिशन हो रहा है
मैं बोल रहा हूं, मैं इन्हें रोक रहा हूं जी।
अरे बहुत लोग बहुत जगह करते हैं,
तो आप चुपचाप रहते हैं, तो भ्रष्टाचार में सब
नहीं नहीं, बिल्कुल अब ये नहीं हो रहा, मैंने
शिकायत आता
आता है आपकी,
टोक दिया प्रतुल जी।
है मेरे पास, शिकायत आता है
अब सवाल का जवाब ले लेते हैं।
तो आप क्या करते हैं उस पर?
पचास रुपए, सौ रुपए, चार चार सौ रुपए, मैं आपको बता रहा हूं चार चार सौ रुपए तक लिए जा रहे हैं इस आवेदन के लिए, जो अब से कुछ दिन पहले ही शुरुआत है जिस योजना की।
मेरे पास, मेरे पास शिकायत आता है ऐसा। आप शांति ढंग से सुने मेरी बात को।
जी बिल्कुल।
माननीय मुख्यमंत्री ने साफ कहा है कि कहीं भी बिचौलिए आते हैं, इतना प्रचार प्रसार हुआ है निःशुल्क निःशुल्क निःशुल्क, इसके बावजूद भी कोई पैसा लेने का काम करेगा दस रुपया बीस रुपया भी, तो उसको खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
हम्म फिर भी मुख्यमंत्री को ट्वीट करना पड़ता है जी। हम्म
इसमें कोई कोताही नहीं करेगी सरकार, उस उस पर कार्रवाई होगी।
हम्म
हद तक जो है ये जो है साफ सुथरा हो रहा है। कहीं से यदि आता है, ऐसा शिकायत आता है तो उस पर निपटा जाएगा, प्रशासन में निपटेगी, कहीं दिक्कत नहीं है।
हम्म
अब सवाल रही सर्वर की, तो सर्वर एक खाली सर्वर की बात नहीं, हमने जो तैयार करवाया उस सर्वर की बात नहीं है।
हम्म
वहां किसका चलता है, या तो बी एस एन एल का है, रिलायंस का है, एयरटेल का है, ये
जी। ये नेटवर्किंग की बात ही नहीं
झारनेट झारनेट
नेट का नहीं, नेट पर भी बहुत, सुन लीजिए, नेट पर भी, अरे नेट पर भी बहुत डिपेंड करता है।
है। मैं आ रहा हूं प्रतुल जी, ये नेटवर्किंग की बात ही नहीं है, ये सर्वर की बात है जी।
हम भी यूज करते हैं पे, पेटीएम का और ये गूगल पेमेंट का,
वो इंटरनेट और सर्वर प्रॉब्लम में आसमान जमीन का फर्क है हेमलाल जी।
आप नकार नहीं सकते हैं। वो जो नेटवर्क है ना, नेटवर्क बहुत बड़ा चीज है। नेटवर्क नहीं काम करेगा तो आप ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं,
आयुष आने दो।
मैं आ रहा हूं आपके पास आ रहा हूं प्रतुल जी।
नहीं कर सकते हैं।
जी नेटवर्क नहीं आ रहा है, हमारे स, हमारे संवाददाता वहां जाकर विजुअल बना रहे हैं, भेज भी दे रहे हैं, बिना नेटवर्क कैसे पहुंच रहा है हमारे पास?
देखिए आज भारतीय जनता पार्टी, आप भारतीय जनता पार्टी, एक एक मिनट सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए भाई, सुन लीजिए, सुन लीजिए मेरी बातों को, आप बीच बीच में मत काटिए।
जी जी
नेटवर्क बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है। और अभी जो ये लोग कंप्लेन कर रहे हैं, जैसा कि हमने सुना प्रतिपक्ष के नेता आदरणीय अमर कुमार बौरी जी का भी, तो ये लोग भारतीय जनता पार्टी के लोगों को अभी जब से घोषणा हुई है Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, इन लोगों को नींद उड़ गया है।
जी जी।
आप कहाँ हैं? नींद उड़ गया है सबों को, तो ये तो बात करेंगे ही, कुछ कर नहीं पाए हैं तो बात तो करेंगे ही।
चलिए, कितनी नींद उड़ी है, जवाब ले लेते हैं हेमलाल जी। बिल्कुल, मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना से बीजेपी की नींद उड़ गई है, ऐसा आरोप लगाया आप लोगों पर प्रतुल जी, कहिए।
देखिए, मैं झामुमो के विद्वान प्रवक्ता को सुन रहा था, पर उनको ये बात समझना चाहिए कि जब माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को खुद आकर ये बात ट्वीट के जरिए कहना पड़ रहा है कि इसमें बिचौलिए की भूमिका जो है उसको बिचौलियों के फेर में आप ना पड़े, तो आपको मानना पड़ेगा कि ये समस्या बहुत विकराल है।
हम्म
मैं आपको फिर कुछ कुछ छोटे छोटे हेडिंग्स पढ़ के सुनाता हूं, बस तीस सेकंड में।
जी बिल्कुल।
खेती छोड़कर पहुंची महिलाएं घंटों इंतजार करने के बाद निराश होकर लौटी। फॉर्म की किल्लत बताकर सौ सौ रुपए की वसूली हुई, देखने वाला कोई नहीं। धनबाद का डेढ़ सौ से दो सौ रुपए लेकर फॉर्म भर रहे हैं, ये चंदवा की खबर। मैया सम्मान फॉर्म भरने को लेकर मारपीट, दो घायल, सतगावा का। सर्वर डाउन, कहीं अवैध वसूली तो कहीं पैन कार्ड की समस्या, ये मेदिनी नगर की खबर। मैया योजना में पैसा मांगने का आरोप, प्रदर्शन, और ये आपको गिरिडीह की खबरें। तो ऐसी खबरें जब आपको सामने आती रहेंगी, नहीं नेटवर्क ही नहीं।
मतलब एक साथ सभी जिलों में नेटवर्क इशू आ गया।
और और मैं एक क्लैरिफिकेशन आपको नहीं आपको एक क्लैरिफिकेशन मैं दे दूं आयुष, कि झामुमो के विद्वान नेता को यह समझना चाहिए, जो बी एस एन एल, एयरटेल और तमाम वो नेटवर्कों की बोलकर उनका प्रचार कर रहे हैं, साहब Jharkhand सरकार झारनेट से चलता है, इनका अपना नेटवर्क होता है, इनका अपना एन आई सी जो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर है उसका दिया हुआ झारनेट है, जो Jharkhand सरकार के सभी दफ्तरों में सब जगह पे वही झारनेट की सुविधा होती है।
डॉक्टर हेमलाल जी के डॉक्टर हेमलाल जी की भाषा में मैं बोल रहा हूं। जी जी
वहां ना एयरटेल होता है ना बी एस एन एल होता है। तो थोड़ा ज्ञान लेकर ये बोला करे तो बेहतर होगा। अब आपको मैं एक बड़ा मजेदार दिखा रहा हूं, जो आ, अमित कुमार मंडल माननीय विधानसभा सदस्य जो हैं, उन्होंने दिनांक एक आठ दो हजार चौबीस को विधानसभा में पूछा जो अल्प सूचित प्रश्न था, उसका जवाब आया है। और वो जवाब क्या है, ये बहुत ये विधानसभा के पटल में दिया गया जवाब है, इसलिए उसको दिखाने में कोई किसी को परहेज नहीं होना चाहिए।
जी
मैं सिर्फ दो पॉइंट इसका पढ़कर सुना रहा हूं। एक प्रश्न एक उनका था, क्या यह सही है कि राज्य सरकार के द्वारा वृद्धा एवं विधवा पेंशन की योजना राशि एक हजार से बढ़ाकर दो हजार रुपए करने तथा राज्य के गरीब वंचित शोषित महिलाओं को चूल्हा खर्च के रूप में प्रति माह दो हजार देने की घोषणा की है, जो इनके निश्चय पत्र में शामिल था। उत्तर क्या आया सरकार का पता है आपको? अस्वीकारात्मक, यानी ये स्वीकार करने लायक नहीं है, सरकार नहीं देगी।
जी,
दूसरा इनके निश्चय पत्र में एक और चीज था, फाइनल पॉइंट में बता रहा हूं, क्या यह बात सही है कि राज्य के आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, रसोईया जैसे अनुबंध कर्मी को स्थायी नौकरी देने की घोषणा की गई है?
हम्म जी बिल्कुल।
आयुष, इनके अनुबंध कर्मियों को अधिकार निश्चय पत्र में था। जवाब क्या आया है फिर से सरकार के द्वारा, विधानसभा सचिवालय ने जो भेजा है सरकार के मार्फत से, अस्वीकारात्मक, यानी अस्वीकार कर रहे हैं जो खुद के मैनिफेस्टो में दी गई घोषणा है, रिटर्न अस्वीकार किया है एक तारीख को, एक अगस्त को।
जी आएंगे हेमलाल जी,
तो ये तो साफ है सरकार कुछ नहीं देने जा रही साहब। और जो मैया सम्मान योजना की बात आप कह रहे हैं ना, अच्छी योजनाओं का स्वागत करना चाहिए, लेकिन आप देख रहे हैं ना, फॉर्म में पचास रुपए सौ रुपए लिए जा रहे हैं, भरवाने में दो सौ ढाई सौ लिए जा रहे हैं, सर्वर डाउन है, कहीं भी कोई ग्रामीण इलाके से महिला आएगी जाएगी सौ दो सौ रुपए खर्च हो जाएंगे, फिर पैसा लेने के नाम पर एक सौ दो सौ रुपए लिया जाएगा, तो एक हजार रुपए की राशि मिलनी है, मिलेगा हाथ में दो सौ तीन सौ।
बिल्कुल
तो यह कौन सी योजना है साहब? आपने तो बहत्तर हजार रुपया आपने देने की घोषणा की थी हर गरीब परिवार को अपने मैनिफेस्टो में, उसका क्या हुआ?
अरे हर पंचायत में, हर पंचायत में।
तीन लाख साठ हजार हो जाना चाहिए था पांच वर्षों में, एक एक परिवार में हर एक महिला को चूल्हा खर्चा दो हजार रुपए देने की घोषणा की थी, क्या हुआ उसका? उसका भी कुछ नहीं हुआ। और माननीय मुख्यमंत्री हमारे भी मुख्यमंत्री हैं, लेकिन गलत बयानी उनकी देखिए, कह रहे हैं बेरोजगारी भत्ता हम लोगों ने कई मंडलों में देना शुरू किया है, कई प्रखंडों में देना शुरू किया है। मैं तो चैलेंज करता हूं कांग्रेस के विद्वान प्रवक्ता और जे एम एम के विद्वान प्रवक्ता को एक भी बेनिफिशियरी का नाम बता दे जिसको बेरोजगारी भत्ता मिला हो। उसकी बात छोड़िए, ये अबुआ आवास को बताते हैं कि बड़ी योजना है, एक अबुआ आवास के लाभार्थी का नाम बता दे जिसका घर बनकर तैयार हो गया हो। साहब, यहाँ बालू का क्या इन्होंने कह दिया कि बालू फ्री देंगे, उसका क्या मैकेनिज्म होगा? अभी बालू कहां से होगा? कहा नीलाम किया हुआ बालू हम देंगे, तो नीलाम किया हुआ बालू तो अदालत के अंदर हो जाता है, वो एफ आई आर जब दर्ज होता है तो अदालत के आदेश से छूटेगा।
जी
तो यानी ये सारा प्रक्रिया करते करते तो इनकी सरकार चली जाएगी।
जी चलिए जवाब ले लेते हैं प्रतुल जी।
हवा हवाई घोषणाओं वाली हवा हवाई सरकार है।
कई गंभीर आरोप लगे हैं, कमल ठाकुर जी से हम जवाब लेते हैं। आप इस वक्त मौजूदा गठबंधन में हैं, लेकिन लगातार ये सवाल क्यों उठते रहे और विपक्ष ये सवाल उठाती रही है? जब जब आप लोगों से ब्लूप्रिंट मांगा गया है और बेनिफिशियरी का नाम मांगा गया है कि लाभुक कौन कौन है, आप लोग हमेशा शांत हो जाते हैं, खास करके अबुआ आवास योजना में। अभी प्रतुल जी ने जो सवाल उठाया बेरोजगारों को भत्ता देने की बात जो थी, उस जी गुरु गुरुजी क्रेडिट योजना पर भी सवाल उठाए, क्यों ऐसा हो रहा?
गुरुजी क्रेडिट योजना, एक विद्यार्थी जिसको लाभ मिला हो।
और अब जब ये इस योजना की शुरुआत हुई और जाहिर सी बात है ये अच्छी योजना है, अगर योजनाओं का लाभ सीधे तौर पर बिना बिचौलियों के महिलाओं तक पहुंच रहा है तो हम खुद इसको इसके सराहनीय हैं और इसको हम पूरी तरह से कहते हैं इससे पारदर्शी तरीके से धरातल पर उतरना चाहिए। लेकिन फिर वही योजना की शुरुआत हुई, बिचौलियों की एंट्री हो गई।
देखिए आयुष जी, Jharkhand के लोग बड़ी सीधे साधे होते हैं,
हम्म
तो जब जहां भी सीधे साधे लोग होते हैं ना, थोड़ा सा बिचौलियों का आगमन हो जाता है।
बिचौलिए भी तो Jharkhand के ही हैं।
अरे सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए, बिचौलिया केवल मैया योजना में है ऐसी बात नहीं है, हर हर योजनाओं में इस तरह के लोग का एंट्री हो जाता है।
जी नहीं, हर योजना में मैं तो खुद कह रहा हूं। हम्म
लेकिन मुख्यमंत्री ने जो सख्त निर्देश दिया है, कम से कम उस पर भी तो बात होना चाहिए।
हम्म जी
मुख्यमंत्री जी ने कहा कि बिचौलियों से सावधान रहना है, तो आज तो ये चार दिन पहले पांच दिन पहले इसके शिलान्यास उद्घाटन जो भी कहिए हुआ।
जी
मुझे लगता है कि बहुत धैर्य से इस बात को समझना चाहिए, क्योंकि ये अड़तालीस लाख महिलाओं को सम्मान देने की बात है।
हम्म ठीक है।
अगर इसमें धैर्य आप खोते हैं तो फिर जो काम हो रहा है वो कृषि बिल के अनुसार हो जाएगा।
हम्म हम्म
इसलिए हम लोग धैर्य रखेंगे और आप विश्वास कीजिए कि बिचौलियों का भी नामो निशान मिट जाएगा, क्योंकि जिस दिन महिलाओं को ये सम्मान मिलना चालू हो जाएगा, जिस दिन वो समझ जाएगी, क्योंकि फॉर्म भरने में सीधे लोग हैं, उनको फॉर्म नहीं समझ में आ रहा है।
जी
बिचौलिया कोई ऐसा कोई घराना आके नहीं उसमें आ गया।
तो मतलब साफ तौर पर आप ही कह रहे हैं कि प्रशासनिक कार्रवाई कमजोर है।
नहीं, मैं ये बात नहीं बोल रहा हूं।
हम्म
शुरुआती दौर में कुछ परेशानियां आती है, मैं वो कह रहा हूं।
हम्म
लेकिन आप इसको जब पंद्रह तारीख तक मुख्यमंत्री ने शिविर को बढ़ाया है कि पंद्रह तक, आप इसका सुखद परिणाम देखेंगे।
जी हम्म
और इंतजार करना चाहिए, अच्छे कामों का इंतजार करना पड़ता है।
हम्म
पांच सौ साल हम लोग ने राम मंदिर के लिए इंतजार किया, अच्छा काम के लिए, तो इस ये भी उस तरह की चीज है।
जी आप मतलब कह रहे हैं कि राम मंदिर बना है, अच्छा हुआ है देश के लिए।
अरे कैसे नहीं बोलूंगा, क्यों इसको नकारूं मैं?
जी प्रतुल जी, आपके चेहरे पर मुस्कान ये बता रहे हैं कि आप आपके कान ये सुनने के लिए तरस रहे थे।
नहीं नहीं, मैं क्यों नकारूंगा? अरे आप आप पहले आयुष जी, नहीं नहीं, आप आयुष जी ये के आप एक बात समझ लीजिए, मैं सनातनी आदमी
बिल्कुल सम्मान करता हूं उनकी भावना का।
जी आएंगे प्रतुल जी,
हूं, मैं क्यों नहीं स्वीकार करूंगा? ये कोई यदि देश में अस्पताल अगर बनता है मैं उसका सम्मान करता हूं, देश में कॉलेज बनता है मैं उसका सम्मान करता हूं, भगवान राम का भी घर बना मैं उसका सम्मान कर रहा हूं।
बिल्कुल हर लोग करेंगे।
लेकिन ये जो योजना है उन सारी सीता माओं के लिए मंदिर के समान है।
जी जी बिल्कुल
धैर्य रखना होगा हमको, और धैर्य से ही आपको सफलता मिलेगी। कम से कम प्रतुल भाई साहब को तो इसको कम सम्मान देना चाहिए कि इससे बेहतर योजना चौबीस साल के कार्यकाल में Jharkhand का नहीं आया है। कम से कम इस बात को तो स्वीकार लीजिए। आप का, शुरू हुआ नहीं कि उस पर आप सच्चाई बता रहे हैं हेमलाल जी, ठीक है जो बात ही बोले, लेकिन एक बात तो सत्य है कि इस योजना से इन लोग के पैर उखड़ गए हैं।
आएंगे। जी हम्म जी
इनको यह समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर हमें कौन सा सवाल उठा के इस योजना को धरातल पर नहीं आने देना है।
जी हम्म
सर्वर आ गया बीच में, अरे वो भी ठीक हो जाएगा। और मजे की बात यह है, मजे की बात यह है, मजे की बात यह है कि ये जो महिलाएं हैं ना, अपने बच्चों को हंसी खुशी अच्छे स्कूल में उनके फॉर्म का खर्चा, उनके नाश्ते का खर्चा इस पैसे से वो जब देंगी तो उससे आत्मसम्मान मिलेगा।
चलिए, वो तो तकनीकी खराबी, उम्मीद है कि बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। तो राज्य का हर इंसान कमल जी वही मुस्कान देखना चाहता है। हम हेमलाल जी के पास जाएंगे।
तो इस राज्य के इस राज्य की जनता, इस राज्य की जनता, मैंने आपको पहले बताया, इक्कीस से पचास, पचास से उनसठ, ये सारे लोगों को सम्मान देने का काम हेमंत सरकार ने किया है।
जी जी हम्म
तो इस बात को तो आप कम से कम पीठ तो कभी कभी थपथपा दीजिए। जब देखिए विरोध की राजनीति, आप कभी कभी तो सरकारें, सभी सरकारें काम करती हैं, धैर्य तो रखना ही होगा।
हम्म चलिए, आपने कहा है कि धैर्य रखना होगा। आएंगे प्रतुल जी, डॉक्टर हेमलाल जी के पास चलते हैं। हेमलाल जी देखिए, कमल ठाकुर जी आपके सहयोगी हैं, गठबंधन में भी आप लोग साथ में, उन्होंने एक बात कहा है कि धैर्य रखना होगा। चलिए, राज्यवासी भी सुन रहे होंगे कि धैर्य रखना होगा, लेकिन उन पैसों का क्या जो महिलाओं के द्वारा खर्च किए गए हैं, अब फिर दोबारा ही वहां आना होगा, अब उन पैसों का हिसाब कौन देगा, इसके लिए कौन जिम्मेदार होगा?
देखिए, हमसे आप सवाल किए, मुझसे पूछ रहे हैं,
आएंगे कमल जी। नहीं हेमलाल जी।
आयुष जी आयुष जी इस संदर्भ में मैं डेली घूम रहा हूं फील्ड में, जहां भी फॉर्म घटता है, आज मैं खुद एक हजार फॉर्म अगल बगल के केंद्र में पहुंचाया हूं।
हम्म
मैं खुद, मेरे गाड़ी में अभी भी है पांच सौ फॉर्म, आप देख लेंगे।
हम्म हम्म हम्म
हर जगह जहां मैं देखता हूं कि क्राइसिस है पहुंचा रहा हूं, हमारे कार्यकर्ता पहुंचा रहे हैं, डी सी साहब पहुंचा रहे हैं, ब्लॉक में बी डी ओ साहब एक्टिव हैं, सभी लोग एक्टिव हैं। अब पहला दिन दूसरा दिन मान लिया जाए कि हो सकता है क्राइसिस हुआ है, हम भी घूमे हैं जहां क्राइसिस हुआ है, गए हैं, लेकिन अब धैर्य तो रखना होगा, ऐसा धैर्य तो रखना ही होगा भाई। अब ये नोटबंदी थोड़ी ना है, नोटबंदी नहीं, कितने लोग लाइन में लग के मर गए वो चिंता नहीं थी। अब सवाल परतुल जी का है, परतुल भाई का सवाल बहुत सारा रहता है, इतना बोल जाते हैं कि भाई सबका नाम बताइए, नाम बताइए, नाम बताइए। हर योजना का हर योजना का एक एक तो मैं नाम बताता हूं,
एक एक
जी।
ठीक है। ग्राम गाड़ी योजना आप अनुल अनुल अंसारी का लीजिए, क्रेडिट,
नहीं नहीं, अबुआ अबुआ आवास,
अब वो आवास
हाँ अबुआ
मैं अबुआ आवास कहूंगा,
गुरु जी क्रेडिट कार्ड,
आवास, अबुआ आवास का अब सुन लीजिए, अबुआ आवास का अभी तक अभी तक किसी का हैंडओवर नहीं हुआ, सुन लीजिए क्यों नहीं हुआ, अभी बन रहा है, अभी बन रहा है,
जिसका घर बन गया हो, घर बन गया हो, हैंडओवर कैसे होगा? उसको खुद बनाना है, खुद बनाना है, हैंडओवर कैसे होगा?
दूसरी किश्त जारी की गई है कुछ लोगों की।
अभी बन रहा है, सुन लीजिए पहले, बीच में मत बोलिए, सुन लीजिए।
जी
आप अबुआ आवास का,
नहीं बता पाएंगे हम,
प्रतुल जी आपके पास ही आएंगे।
आप खिजरी में खिजरी में जाके, खिजरी बस्ती में आप एतवा उरांव का घर जाके देख लीजिए, अब मैंने आधा बन चुका है, आधा बन चुका है, आपने ही दिखाया आपके चैनल में, आप
नहीं बना पूरा।
जी जी बिल्कुल
देखिए कम से कम दस घर का आपके चैनल में चैनल ने दिखाया है, ठीक है।
आएंगे प्रतुल जी आपके पास है।
ग्राम गाड़ी योजना का आप देख लीजिए, सुन लीजिए, अनुल अंसारी, आप गुरुजी क्रेडिट कार्ड का
जी
हाँ,
नाम सुन लीजिए, एक नाम मैं बता रहा हूं, राधा हेम्ब्रम, आप करमटोली का है, जाके पूछ लीजिए राधा हेम्ब्रम, आप जाकर मैं नंबर देता हूं, नहीं मैं नंबर दे रहा हूं, मैं नंबर दे रहा हूं, आप पूछ लीजिए।
क्या मैं चैलेंज करता हूं, अगले डिबेट में लेकर आइए, आप लेकर नंबर नहीं, नंबर तो आप किसी से खुद बनवा देंगे। किस बैंक से फाइनेंस हुआ, किस बैंक से फाइनेंस हुआ बताएं, किस बैंक से फाइनेंस हुआ?
आप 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 अरे गजब है, आप पूछ लीजिए उसको
राजनीति के चक्कर में किसी
नहीं, किस
जाकर के,
भोले भाले इंसान को
बैंक से
आप राधा हेम्ब्रम
परेशान करना
फाइनेंस हुआ?
से पूछ लीजिए,
गलत नाम नहीं बोले।
ना आपका उद्देश्य होना चाहिए,
आप राधा हेम्ब्रम से पूछ लीजिए, सुन लीजिए, सुनने की
अंसारी,
राजनीतिक पार्टी का उद्देश्य होना चाहिए।
औकात नहीं है आपको, सुनने की औकात नहीं है,
कुछ भी
बहस की शुरुआत मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना से शुरू हुई थी, अब वह आवास पर भी गई, लाभुकों के बारे में बात हुई, बिचौलियों के बारे में बात हुई, हर एक पहलू पर बात करेंगे, कई सियासी मुद्दे हैं उसको भी जानेंगे, लेकिन फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे।
सुन नहीं सकते आप सच्चाई को।
ब्रेक के बाद एक बार फिर सभी का स्वागत है। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, मैया को सम्मान देना है, महिलाओं को सशक्त करना है, लेकिन पहले ही दिन परेशानी। हमारे साथ हमारा पैनल जुड़ा हुआ, हम बीजेपी का रुख करते हैं। लगातार आप लोगों पर आरोप लगा है प्रतुल जी कि अगर कुछ अच्छा भी होता है तो आप उसमें सवाल खड़ा कर देते हैं, उसमें खामियां ढूंढ लेते हैं। अगर अगर इस योजना को, मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना को आप अपने तरीके से देखें, क्या ब्लूप्रिंट होगा, कैसे धरातल पर इसे अच्छे तरीके से उतारा जाए?
देखिए, सबसे पहले तो आपको इसकी तैयारी करनी होगी, बड़े पैमाने पर तैयारी करनी होगी।
जी
इन्होंने बताया कि ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर से कर्मचारी से डी सी से लेकर सब परेशान है। जब लाखों लोग जो कर्मचारी से लेकर चीफ सेक्रेटरी तक सरकारी पूरा जो महकमा जो मौजूद है, उसके बावजूद भी अगर महिलाओं को लाइन लगना पड़ रहा है। और अभिषेक, अभी तो मैंने, माफ कीजिएगा आयुष, मैंने तो अभी आपको बता दिया कि बीस पच्चीस रुपए फॉर्म भर रहा है, फॉर्म भरने का सौ रुपया लिया जा रहा है, फॉर्म बिक रहा है, फिर फॉर्म पैसा रिलीज करते समय, रजिस्ट्रेशन के समय आने जाने का खर्चा सब जोड़ेंगे तो छह सौ सात सौ रुपए तो महिलाओं का खर्चा हो जाएगा।
जी
तो फिर एक हजार रुपए देकर आप क्या प्राप्त कर लेंगे? अच्छी योजना कीजिए साहब, हम स्वीकार करेंगे, लेकिन बदले की राजनीति से आप कैसे प्रेरित है, इसका एक छोटा सा उदाहरण मैं आपको देता हूं कि इन्होंने, हम लोगों ने किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत की थी। प्रति प्रत्येक एकड़ पांच हजार रुपया, जो छोटे किसान थे, पांच एकड़ जमीन थी, उनको पच्चीस हजार रुपए हम लोग दिया करते थे सालाना, ताकि उनको खेती के लिए महाजनों से उधार लेने की आवश्यकता नहीं पड़े। इन्होंने सत्ता में आते ही उसे बंद कर दिया। हम लोगों ने महिलाओं के लिए एक रुपए में रजिस्ट्री, ताकि वो संपत्ति की मालकिन बने, स्वामित्व हो सके और समाज में उनका हक बढ़ सके, वो शुरुआत की थी, उसको इन्होंने बंद कर दिया।
जी जी आएंगे
<clears throat> लेकिन हमारा मानना है कि एक जो एक हजार रुपए की जो इनको मैया सम्मान योजना कर रहे हैं, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये मैया सम्मान योजना नहीं हो कि मैया को परेशान करने की योजना हो गई। इनको ऐसा मैकेनिज्म बनाना चाहिए था साहब, इनके ग्रामीण स्तर पर कर्मचारी सरकारी महिलाओं को घर जाकर ये पैसा पहुंचा देते या डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर करवा दे, लेकिन उसके पहले की प्रक्रिया इतना पेचीदा कर दिया ना कि जो पच्चीस रुपए पेट्रोल में प्रति लीटर गरीबों को सब्सिडी थी, जिसका आज कौन किसने लाभ लिया कोई बता नहीं पाएगा, वही हश्र इसका होने जा रहा है साहब। अभी भी समय, हम भी चाहते हैं महिलाओं को उनका हक मिले, बिचौलियों को बाहर कीजिए, लेकिन आप कैसे उम्मीद करते हैं आयुष की बिचौलियों को सरकार से बाहर किया जाएगा? यहाँ तो नीचे से लेकर ऊपर तक आप प्रेम प्रकाश की बात करें, आप अमित अग्रवाल की बात करें, अब जितने तमाम बिचौलिए हैं, पंकज मिश्रा जैसे लोग, सब बिचौलिए तो सरकार चला रहे थे साहब। सरकार के शीर्ष से लड़के सरकार के नीचे तक सब जगह बिचौलियों का बोलबाला है साहब। तो यहाँ आप कैसे उम्मीद करते हैं कि ये सरकार बिचौलियों को हटाएगी? तो ये सब अब ये जो इन्होंने योजना की शुरुआत की, काश इन्होंने पूरा सिस्टम को मॉनिटर किया होता।
जी
इनका अपना झारनेट है साहब, कोई एयरटेल बी एस एन एल का नहीं है, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, उस सिस्टम को दुरुस्त किया होता, ये फोर्स ही करते कितने सारे लोग आएंगे तो ये परेशानियां नहीं होती। और महिलाओं को एक हजार रुपए दे रहे हैं, उसके लिए चार बार चक्कर लगवाइएगा, ये तो कोई बात नहीं। और इसका सबसे जो दुखद पहलू ये है कि अभी भी इसका ठीक करने का कोई खाका तैयार नहीं किया।
जी
माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्वीकारा एक तरीके से कि बिचौलिए घुस आए सिस्टम में, इन बिचौलियों को सरकार बाहर करे, महिलाओं को बार बार दौड़ना नहीं पड़े।
चलिए बिल्कुल, बिचौलियों को जब तक बाहर नहीं किया जाएगा, पारदर्शी तरीके से योजनाओं का लाभ महिलाओं तक नहीं पहुंचेगा।
अब सरकार के पास कितना समय बचा है? एक इंस्टॉलमेंट, आयुष, एक आध इंस्टॉलमेंट अभी, और बहुत हुआ तो एक आध इंस्टॉलमेंट, और उसके बाद तो चुनाव की घोषणा हो जाएगी।
जी जी
तो सरकार is running short of time समय कम है सरकार के पास, इसलिए इनको दुरुस्त करना चाहिए।
बिल्कुल।
लेकिन इस सरकार का ट्रैक रिकॉर्ड है, सिर्फ ठगने वाली सरकार है, कुछ नहीं करेगी।
प्रतुल जी जवाब ले लेते हैं। अब कमल ठाकुर जी के पास जाते हैं। आरोप लगा है कि आप लोग ने ठगने का काम किया है और एक सवाल बहुत महत्वपूर्ण उठाया प्रतुल जी ने कि अब तो वक्त की भी कमी है, कभी भी चुनाव अनाउंस हो सकता है। हालांकि राजनीतिक गलियारों में यह चर्चा भी है कि वक्त से पहले भी चुनाव हो सकता है।
जी
अगर ये हो गया तो ये महिलाओं को सम्मान आप कैसे पहुंचाएंगे?
देखिए, महिलाओं को जो सम्मान देने का प्रक्रिया है वो जारी है।
हम्म
हम लोग उस दल के लोग नहीं है कि आठ बजे आके घोषणा कर दे और नोटबंदी हो जाए, आठ बजे आए लॉकडाउन हो जाए, उस तरह का कोई योजना नहीं है हमारे पास।
जी हम्म
मेरा योजना मैया योजना जो है, मुख्यमंत्री का जो सोच, इस महिलाओं को सम्मान देने का, और आप इंतजार कीजिए, मैं फिर बोलता हूं कि धैर्य से इंतजार कीजिए, दो दिन में आपको इसका पर, सुखद परिणाम दिखेगा।
जी जी
अब मैं फिर कहता हूं कि मैंने चौबीस, अरे जब विपक्ष विपक्ष को ये पच नहीं रहा है और कोई कारण नहीं है।
जनता तो इंतजार ही कर रही है, विपक्ष को इंतजार नहीं है ना। हम्म
इस तरह का योजना इनके दिमाग में कभी गया ही नहीं होगा, क्योंकि ये जनता के बारे में तो सोचते नहीं है, ये लोग बिचौलिया के बारे में सोचते हैं।
हम्म
इस देश में बड़े बड़े बिचौलिया हैं जो देश के सरकार को चला रही है, तो आप छोटे स्तर पर इस बात को ये लोग नहीं समझ पाएंगे।
हम्म
यहाँ बिचौलियों की बात नहीं है, मुख्यमंत्री ने सख्ती से बात बोला है कि बिचौलियों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और आपको सुखद परिणाम देखने को मिलेगा।
हम्म जी हम्म
और मैं फिर कह रहा हूं कि मैंने चौबीस साल के Jharkhand के इतिहास में इससे बेहतर काम
जी
किसी सरकार ने नहीं किया है।
चलिए बिल्कुल, हम हेमलाल जी के पास जाते हैं। हेमलाल जी, आपके सहयोगी ने कहा कि चौबीस साल के Jharkhand के इतिहास में ये योजना सबसे कह सकते हैं महत्वाकांक्षी योजना है, जन कल्याणकारी योजना है। लेकिन एक सवाल, आपने कहा कि बी डी ओ हो या कई अधिकारी हो जो धरातल पर सब कुछ देख रहे हैं और कैसे स्मूथली, कैसे पारदर्शी तरीके तक महिलाओं तक सम्मान पहुंचे, इसका भी ध्यान रखा जा रहा है। अब हम कई योजनाओं की बात कर लें, अगर हम इतिहास उलट के देखें तो कई अधिकारी ही बिचौलियों के तौर पर हैं सिस्टम में, तो इनसे कैसे निपटिएगा?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री ने खुद संज्ञान लिया है Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना में, तो स्वाभाविक है कि सब चीज दुरुस्त होगा, इसमें कहीं दो मत नहीं है।
हम्म
इन्होंने प्रतुल भाई ने कहा कि एक रुपया का जो रजिस्ट्री का योजना था उन्होंने बंद कर दिया।
जी जी
जी नहीं, वो क्यों बंद किया गया आप सुनिए।
जी
हमारा जो एक रुपया दस रुपया में धोती साड़ी योजना जो था,
जी सोबरन साड़ी जी जी
सोना सोबरन धोती साड़ी योजना, इतना महत्वपूर्ण योजना था जिसके अंग में वस्त्र नहीं है, उसके लिए एकदम नीचे से नीचे पैदान में खड़े हैं, अंतिम पैदान में, उसको हम लोग कपड़ा पहनाने का काम कर रहे थे, लेकिन उसको रघुवर दास जी के सरकार ने बंद कर दिया था।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल
अब क्या हुआ कि उन्होंने एक रुपया में जमीन रजिस्ट्री करवाना शुरू कर दिया।
जी।
तो जमीन रजिस्ट्री किसके लिए? हमको जरूरत नहीं है जमीन का, मैं झारखंडी हूं, हमको जमीन यहाँ जरूरत नहीं है। यहाँ के लोगों को, आदिवासियों को जरूरत नहीं है, आदिवासियों को जमीन की
फिर बाहरी भीतरी
तो जरूरत किसे है?
जरूरत नहीं जी नहीं।
एक आदिवासी क्या जमीन नहीं खरीदेगा?
बिल।
आदिवासियों को, आदिवासियों के पास बहुत जमीन है और वो वो
और जिनके पास नहीं है क्या उन्हें जरूरत नहीं है?
भाई मैं कहा ना, जिनके जो बेघर हैं, जो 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 भूमिहीन है, उसको खुद पट्टा दे रही है हेमंत सरकार, हेमंत सोरेन की सरकार ने। अब रही बात सभी योजनाओं का नाम चाहिए, तो कभी इस योजना का नाम सुने जो सौ यूनिट बिजली मुफ्त में इक्कीस लाख लोग जो उपयोग कर रहे हैं, अब जो है अब जो है इकतालीस लाख लोग उपयोग करेंगे दो सौ यूनिट का। तो ये नाम तो कभी पूछा नहीं, ये कितना सफल रहा, सब लोग
चलिए
मैं बोलो,
जी बिल्कुल आ रहे हैं प्रतुल जी।
ये कर रहे हैं, ऐसा थोड़ी है।
देखिए आप लोगों ने कई योजनाओं का जिक्र किया है, विपक्ष में है, एक विपक्ष के सवाल को सुन लेते हैं, वक्त की पाबंदी है।
ये कहेंगे कि कौन किया, मैं दिखाऊंगा इसका।
प्रतुल जी आखिरी दस सेकंड।
मैं बहुत छोटा सा प्रश्न करना चाहूंगा।
जी
आपके टीवी चैनल रिपोर्ट को दिखाया, अखबारों में भी प्रकाशित हुआ कि सौ रुपया फ्री यूनिट बिजली का लोग इसलिए फायदा नहीं उठा रहे क्योंकि बिजली ऊर्जा निगम जो है तीन तीन चार चार महीने का बिजली बिल एक साथ भेज रहा है।
जी जी
तो अब आप बताएं इसके लिए सरकार दोषी है? आपने घोषणा तो कर दी लेकिन चार महीने का बिल एक साथ भेजेंगे तो कहां से सौ रुपए सौ यूनिट का फायदा उठाएंगे? वो तो सीधे सौ यूनिट से ऊपर हो जाएगा। तो ये सरकार करती कुछ है, कहती कुछ है, करती कुछ है। इन्होंने कहा कि गुरुजी क्रेडिट योजना में अमुक विद्यार्थी ने फायदा उठाया, मैं भी मानूंगा अगर आप किस कॉलेज में उसने एडमिशन लिया, किस बैंक से उसका लोन हुआ, और सिर्फ एक लोगों का उदाहरण दे रहे हैं।
बिल्कुल। नहीं नहीं, इस बात को तो मैं कहता हूं कि सी यू ई टी के तहत अगर परीक्षाएं मतलब एंट्रेंस एग्जाम आप देते हैं, आप अगर एंट्रेंस कॉलेज में लेते हैं तो अब वो प्रावधान खत्म हो गया कि कोई बिचौलिया बीच में आएगा।
यही सरकार की सच्चाई है।
साफ तौर पर एडमिशन अब डायरेक्ट हो गया है। और जिस बात का आपने जिक्र किया गुरुजी क्रेडिट कार्ड का, उस योजना का भी लाभ सब तक पहुंचना चाहिए। कमल ठाकुर जी हमारे साथ जुड़े हुए थे कांग्रेस से, उन्होंने भी कई महत्वपूर्ण सवाल उठाए और कई महत्वपूर्ण बिंदु रखे हैं। उन्होंने उन्होंने कहा कि अब धैर्य रखने की जरूरत है, बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है, जन कल्याणकारी योजना है। तो आज हमने जिक्र किया, चर्चा की मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना को लेकर। कई तकनीकी खराबियां आई हैं, कई परेशानियां भी सामने आई हैं, महिलाओं को परेशानी का सामना करना पड़ा है। अब इस मुद्दे पर सियासत तेज होना जाहिर सी बात है, चुनाव नजदीक है तो सियासत होना ही था। अब देखना यह है कि विपक्ष हो या फिर मौजूदा सरकार में गठबंधन दल की पार्टी इस मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना को लेकर आगे क्या रुख अख्तियार करती है, या बहुत जल्द जैसा कि सत्तारूढ़ गठबंधन के पार्टियों ने कहा है कि बहुत जल्द सारी खामियां दूर हो जाएंगी, महिलाओं तक सम्मान पहुंचेगा और सबको उम्मीद है कि यही होगा। हमारे साथ हमारा पैनल जुड़ा हुआ था, हम पैनल को धन्यवाद करना चाहेंगे। हमारे साथ डॉक्टर हेमलाल मेहता जी जुड़े हुए थे जे एम एम से। डॉक्टर हेमलाल जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद News11 Bharat को समय देने के लिए। कमल ठाकुर जी हमारे साथ कांग्रेस से जुड़े हुए थे। कमल जी, आपका बहुत धन्यवाद News11 Bharat को समय देने के लिए। और प्रतुल शाहदेव जी हमारे साथ बी जे पी से जुड़े हुए थे। प्रतुल जी, आपका बहुत धन्यवाद News11 Bharat को समय देने के लिए। तो मैया सम्मान योजना अड़तालीस लाख महिलाओं को लाभ पहुंचाना है, लेकिन पहले ही दिन जब आवेदन लेने की शुरुआत हुई, साइट क्रैश कर गया, सर्वर प्रॉब्लम, सियासत तेज होनी थी, सियासत तेज हुई और बी जे पी ने पूरी तरह से इस पर निशाना साधा है राज्य सरकार पर और इस पूरे मामले को लेकर अब मुखर होती बी जे पी नजर आ रही है। हालांकि सत्तारूढ़ पार्टी का कहना है कि बहुत जल्द खामियों को दूर कर लिया जाएगा। सबकी उम्मीद यही है कि महिलाओं को सम्मान पहुंचे, खामियां दूर हों और सबके चेहरे पर मुस्कान आए। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए News11 Bharat. नमस्कार।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।